स्वागत है आप सभी का। आज मैं आपको दिखाऊंगा कि किस तरीके से जो हमारे जो Remote है, ये जैसा आप देख सकते हैं सामने, इसके आधे बटन काम कर रहे हैं और इसके आधे से भी कम काम कर रहे हैं, और इससे जो Remote को चलाना बड़ा मुश्किल हो जाता है। तो इस तरीके से हम अपने जो Remote को किस तरीके से ठीक कर सकते हैं घर पे बैठ के बिना किसी एडिशनल इक्विपमेंट के, सिर्फ साफ़ करना है। और क्या साफ़ करना है वो आपको बताऊंगा। सबसे पहले अपने Remote के जो सेल्स है उसको निकाल लेंगे। जो जिस सेल पर मैं, जिस Remote पर अभी मैं काम कर रहा हूँ, ये हिटाची का Remote है और इसको किस तरीके से खोलना है आपको दिखा सकता हूँ मैं। एक स्क्रू खोलना है पहले, उसके बाद में साइड में हमारे प्लास्टिक के लॉक्स होते हैं, इंटरलॉक होते हैं। ये, ये इंटरलॉक को आप पहला खोलने में थोड़ी सी मशक्क़त होती है, उसके बाद में ये सब टक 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 करके आराम से खुल जाते हैं। ये देखिए पूरा जो Remote है वो अपना खुल गया और अब दूसरी तरफ खोलना बहुत आसान हो जाएगा। उसके बाद में जो ये पीसीबी है जो इसका, वो प्रिंटिंग सर्किट बोर्ड कहते हैं इसको, इसको खोलना है। इसको खोलने के बाद में जो हमारा कीपैड है जिस पे नंबर्स लिखे होते हैं, और वो दोनों अलग हो जाएंगे। आपके सामने दिखाता हूँ। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबा लें ताकि जो फर्दर वीडियोस हैं आपका नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच जाए। अभी दूसरा जो Remote है हमारा, ये Whirlpool एसी का Remote है और इसके भी हम सबसे पहले बैटरी निकाल लेंगे और इसमें एक स्क्रू है, स्क्रू को खोल लेंगे। स्क्रू को खोलने के बाद में इसका भी हर Remote की तरह प्लास्टिक के इंटरलॉक होते हैं। पहले खोलने में थोड़ा सा दिक्कत होती है, उसके बाद में ये आराम से खुल जाता है। ये देखिए कितना आराम से खुल गया। और उसके बाद में जो हमारा पीसीबी है, पीसीबी में इसके छः स्क्रू लगे हुए हैं, तो ये स्क्रू खोल के हम साइड में रख देंगे और पीसीबी को बाहर निकाल लेंगे। हमको डिस्प्ले में कुछ भी नहीं करना, जो करना है इसके जो कीपैड है उस पर करना है और जो हमारा इसके जो कीपैड के नीचे का जो सर्किट है उस पर करना है। कैसे करना है, क्या करना है वो आपको बताऊंगा मैं आपको। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि फिर से कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें। ये देखिए जो ये है, ये आपको जो गंदगी है इसमें विजिबल गंदगी नहीं दिखेगी, इनके बीच में कार्बन आ जाता है, जो डस्ट की लेयर है वो आ जाती है, तो धीरे धीरे करके सारे के सारे ये काम करना बंद कर देते हैं। तो इसके लिए साफ़ करने के लिए हम क्या करेंगे, थोड़ा सा कॉटन लेंगे। कॉटन लेने के बाद में जो ये इसको है साफ़ करेंगे। इसमें आप ड्राई, आप अल्कोहल बेस्ड कोई भी सैनिटाइज़र वगैरह इस्तेमाल कर सकते हैं। बस एक चीज़ अपने ध्यान रखनी कि जो ये कॉटन है इससे इतनी ज़्यादा गीली ना हो कि इसको साफ़, मतलब ये आपके जो डिस्प्ले में पहुंच जाए। ये दूसरा वाला है उसको साफ़ करेंगे, क्योंकि इसको आप जितना अच्छे से साफ़ करेंगे उतना आपका Remote दो साल तीन साल के लिए और ठीक चलने लग जाएगा। उसके बाद में जो हमारे कीपैड हैं, इनके जो ब्लैक ब्लैक डॉट देख रहे हैं आप, ये उसके बीच में कनेक्शन बनाते हैं और इसको भी साफ़ करना उतना ही इम्पोर्टेंट है जितना कि हमारा कीपैड के जो पीसीबी हैं उनको। ये हिटाची वाले का है कीपैड, जिसमें आप देख सकते हैं जो ये कॉटन है, कॉटन का जो कलर है वो वाइट से ग्रे होता जा रहा है, क्योंकि जो इनके बीच में डस्ट जो आज से दो तीन साल तक जम रही है कॉन्टीन्यूस, वो साफ़ हो रही है। तो ये हमको वैसे विजिबल तो जस्ट नहीं मिलेगी, लेकिन आप अगर इसका कंडीशन देखेंगे, जो कॉटन है, कॉटन का जो कलर है वो कितना चेंज हो गया है। और इसके बाद में ये हमारा जो पूरा क्लीन होने के बाद में एक ड्राई कॉटन से उसको हम साफ़ करेंगे। ये अब जो है ये Whirlpool एसी वाले का है। इसी तरीके से आपको जितने भी Remote हैं, कोई भी Remote है, चाहे वो टीवी का है, चाहे वो फ्रिज, फ्रिज का तो Remote नहीं होता, चाहे वो टीवी का है, चाहे वो आपका एसी का है, चाहे वो आपका फ़ैन का है, किसी भी का Remote है, चाहे वो आपका चिमनी का Remote है, कि जितने भी तरह के Remote हैं वो सारे के सारे इसी तरीके से साफ़ होते हैं। दो साल तक क्या हो, दो साल के बीच में क्या आता है, उसमें एक डस्ट की लेयर आ जाती है, कार्बन जिसे कहते हैं, और उसकी वजह से जो हमारा कनेक्शन है वो कीपैड के बीच में, सर्किट के बीच में नहीं बन पाता। तो हम रोज़ प्रेस प्रेस कर करके ज़बरदस्ती कनेक्शन तो बन जाता है, लेकिन वो ओवर पीरियड ऑफ टाइम बिल्कुल भी काम करना बंद कर देता है। तो सबसे बढ़िया तरीका ये है कि इसको जब एक या दो जो बटन है काम करना बंद कर जाएँ, उसको साफ़ करें अच्छे से। और साफ़ करने के बाद में ये देख सकते हैं आप, जो ये जो दूसरा वाला कॉटन है, अब इसको साफ़ करना है। जो थोड़ा बहुत उसमें जो हमारा अल्कोहल, अल्कोहल बेस्ड जो सैनिटाइज़र है वो रुक गया है, बचा हुआ है, उसको हम अच्छे से ड्राई कर देंगे। ये देखिए पहले से और अब में कितना फ़र्क है, अभी बिल्कुल चमक गया है। अब इन दोनों के बाद में अब हम जो इनकी कीपैड है, ये जो है ये कनेक्शन हमारा करता है जो डॉट डॉट एंड ब्लैक वाले उनसे। ये हिटाची वाले को हम पहले फिक्स कर रहे हैं, उसके बाद में Whirlpool वाले को फिक्स करेंगे। तो दोस्तों ये जो नया Remote ख़रीदने से बचने के लिए यही एक मात्र तरीका है, और इससे आपका जो Remote है वैसा ही फंक्शन करेगा जैसे एक नया Remote करता है। Remote में किसी भी तरह की कभी भी कोई भी कमी नहीं आती, बशर्ते वो कभी टूटे ना या फिर किसी लिक्विड डैमेज ना हो। अब इसको हम दोबारा फिक्स कर देंगे सारे स्क्रू जैसे पहले हमारा था। ये हिटाची का है अपना Remote और जो दूसरा वाला है वो Whirlpool एसी का है। इसी तरीके से आप जो भी आपके पास में Remote है जो काम नहीं कर रहा है उसको सा, साफ़ कर सकते हैं। और ये जो है हम अब Whirlpool वाले को फिक्स करेंगे। उसके बाद मैं आपको दिखाऊंगा किस तरीके से आप आराम से किसी भी Remote को फिक्स कर सकते हैं। और उसके बाद अभी सेल डाल के आपको दिखाऊंगा जिस तरीके से पहले इसके कोई भी बटन काम नहीं कर रहा था, अब सारे के सारे बटन बड़े सॉफ्ट तरीके से दब के, जैसे किसी नए Remote में होता है उस तरीके से दबेंगे और आराम से काम करेंगे।
दोस्तों, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो लाइक करें और कमेंट करके बताएं आपको किस टॉपिक के ऊपर वीडियो चाहिए, मैं आपको उस टॉपिक के ऊपर वीडियो ला कर दूँगा। ये दोबारा फिक्स करना भी आसान है, जो वो उसके इंटरलॉक होते हैं वो इंटरलॉक हमारे आराम से लग जाते हैं। और ये थोड़ा सा स्क्रू है, थोड़ा सा समस्या कर रहा है लगने में, लेकिन अभी इसको भी लगा दूंगा मैं, ये कहाँ बच के जाएगा। तो ये हमारा फिक्स हो गया है, दोनों के दोनों जो हैं हमारे जो Remote है वो ऑलमोस्ट फिक्स हो गए हैं। अब इनको दोबारा पैक कर देंगे। दोबारा पैक करने में फिर से वही जो प्लास्टिक के इंटरलॉक हैं उनको हम लगाएंगे और ये अपना फिक्स हो गया। और एक इसका स्क्रू है, ये स्क्रू को लगा देंगे अपना। सिर्फ एक ही स्क्रू होता है, कई Remote में तो सिर्फ एक स्क्रू भी नहीं होता, सिर्फ प्लास्टिक के इंटरलॉक होते हैं और इंटरलॉक को आप खोल के आराम से लगा सकते हैं। और ये हमारा हिटाची का जो है लग गया। ये देखिए, अब जितने भी हमारे बटन हैं ये सारे के सारे काम कर रहे हैं। ये देखिए, अभी हमारा इसका देखिए Whirlpool वाले का सारे इसके बटन जो हैं अब काम करना शुरू हो गए हैं और सारे के सारे अब रिस्पॉन्ड कर रहे हैं। ये देखिए टेम्परेचर ऊपर नीचे हो रहा है आराम से। और इसके बाद में हमारा जो फंक्शन है ये हिटाची का, ये लाइट ऑन ऑफ का हो गया। इसके बाद में जो हमारा टेम्परेचर ऑन ऑफ का है, उसके बाद में जितने भी हमारे फंक्शन हैं सारे के सारे।